हेलो दोस्तों, आप लोगों का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं डिनर में जो बनाई हूँ उसके बारे में आपको मैं बताऊंगी और बारी बारी से बताऊंगी। तो सबसे पहले मैं बनाई हूँ उड़द दाल की पूड़ी, जिसको हम कचौड़ी बोलते हैं, और आलू की सब्ज़ी बनाई हूँ और मटर पुलाव। तो चलिए शुरुआत करते हैं। ये देखिए, मैं आपको इसको जो पूड़ी है उसको तोड़ कर दिखा रही हूँ। इसके अंदर की स्टफिंग बहुत ही सुंदर दिख रहा है। मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगी, क्योंकि आज मन किया खाने का तो मैं बोली चलिए आज बनाते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे उड़द की पूड़ी। तो उड़द को मैंने तीन चार घंटे पहले भिगो लिया था, एक कटोरी, और उसके बाद उसको मैं मिक्सर में पीस रही हूँ। और इसको देखिए, आपको पीस के बताई हूँ। थोड़ा दरदरा पीसना है, मतलब बहुत चिकना भी नहीं रहेगा, मीडियम। ये देखिए, हाथ में लेके बता रही हूँ उंगली में। और अब हम क्या करेंगे, इसको एक तरफ रख देंगे। और अब हम बनाएंगे मटर पुलाव के लिए मैं चावल को धोकर रख रही हूँ। जब भी आप मटर पुलाव बनाएंगे तो चावल को पहले से धो के रख लीजिएगा दस पंद्रह मिनट पहले। तो मैं उसकी तैयारी कर रही हूँ। ये देखिए, इसको धोकर दो कटोरी चावल है, आप अपने अंदाज से ले सकते हैं। तो ये देखिए, धोकर मैं इसको एक किनारे रख दूँगी। अब हम क्या करेंगे, आलू की सब्ज़ी बना रहे हैं। तो सबसे पहले हम कढ़ाई को गरम करके उसमें सरसों तेल डाली हूँ। और मैं क्या करी थी, पहले से ही आलू को उबाल दी थी। आलू की रस वाली सब्ज़ी बनाऊंगी तो उसको मैं छौंका लगा रही हूँ। और जैसे हम सब्ज़ी बनाते हैं वैसे ही बनाऊंगी, सिर्फ थोड़ा सा इसका तरीका थोड़ा सा अलग रहेगा। और ये मिर्च का तड़का और कस्तूरी मेथी और लहसुन, और इसको थोड़ा सा हल्का सा लाल होने तक हम इसको भूजेंगे। और अब डालेंगे हम एक बारीक कटा हुआ प्याज। ये सब्ज़ी जो है इस पूड़ी के साथ बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही टेस्टी। सब लोगों का फरमाइश था, आज हम उड़द की पूड़ी और आलू की रस वाली सब्ज़ी बनाएंगे करके और खाएंगे। तो ये देखिए, प्याज जो है हल्का लाल हो चुका है। अब हम इसमें कुछ मसाला ऐड करेंगे। धनिया पाउडर, मसाला को आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि आलू की सब्ज़ी है तो उसमें हम मसाला को बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। गरम मसाला, हल्दी, ये देख कश्मीरी लाल मिर्च। और वाकई में ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छा लगता है। एक बार आप मेरे स्टाइल में ट्राई करके देखिएगा, जिस प्रकार से बनाती हूँ। थोड़ा सा मैं डाली हूँ उसमें जीरा पाउडर भी, और इसको भी थोड़ा एक दो मिनट जो है अच्छी तरह से भून लेना है। क्या है, भुनने से इसका स्वाद जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और जब अच्छे से भुना जाएगा तो हम इसमें डालेंगे दो या तीन कटा हुआ टमाटर। टमाटर इसमें ज़्यादा डालने से इसका जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा लगता है। और इसको भी हम टमाटर को भी पका लेंगे। थोड़ा सा हम इसमें हल्का सा नमक भी डालेंगे ताकि ये जल्दी से गल जाए, यानी पक जाए। और जब टमाटर अच्छे से पक जाएगा तो इसको हम थोड़ा सा ढक भी लेंगे। ढक के पकाएंगे तो जल्दी पक जाएगा। तो मैं इसको थोड़ा सा ढकूँगी भी। और अब ये देखिए इसको भुनते भी जा रहे हैं, क्योंकि इसे मसाला डाले हैं हम तो मसाला ही भुना जाएगा और साथ ही साथ टमाटर भी इसमें अच्छे से पक जाएगा। ये देखिए अच्छी तरह से पक गया है। अब हम इसमें क्या करेंगे, जो मैं आलू को पहले से उबाल के रखी थी उसको मैं बारीक बारीक टुकड़ों में काट चुकी थी, यानी आप इसमें मिलाएंगे। इसमें चाहे तो आप इसको पूरा मिला लीजिए तो एक आलू की सूखी सब्ज़ी बन जाती है, लेकिन चूँकि मैं पूड़ी बनाऊंगी इसलिए मैं इसमें हल्का सा पानी मिलाऊंगी। इसकी सूखी सब्ज़ी बहुत ही अच्छी लगती है, एक बार आप ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, बहुत ही टेस्टी। और ये देखिए पानी मैं मिला दी हूँ। अब हम इसको क्या करेंगे, और थोड़ा सा पानी को बॉय बॉईल करेंगे, यानी सब सब्ज़ी को अच्छी तरह से इसी में पकाएंगे और थोड़ा देर के लिए हम इसको ढक देंगे। उसको एक किनारे कर दी हूँ। अब मैं यहाँ बना रही हूँ मटर पुलाव, जो कि चावल को मैं पहले से धो के रखी थी। अब मैं कुकर में बनाऊँगी। इसके लिए मसाला रहेगा खड़ा मसाला, तेज़पत्ता, दालचीनी और पाँच छः ठोक आपका लौंग, काली मिर्च। और तेल गरम हो चुका है, उसमें मैं सब तड़के को डाल दी हूँ। और देखिए अब इसमें हम डालेंगे हल्का सा हरा मटर, जीरा भी डालेंगे और इसको जीरा को भी अच्छे से वो कर लेंगे, भून लेंगे और इसमें डालेंगे हम हरा मटर, क्योंकि ये मटर पुलाव है, ये बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही जल्दी बनता है। सबसे बड़ी बात, बहुत जल्दी बनता है। यानी आपका यहाँ मन किया कुछ खाने का तो आप मटर पुलाव बना लीजिए, बहुत ही अच्छा लगता है। और हम थोड़ा मटर को पकाने के बाद उसमें जो चावल भिगो के रखे थे उसको भी मिला देंगे और पाँच मिनट इसको थोड़ा सा भून लेंगे। ये पुलाव बहुत ही जल्दी बनता है, एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है और ख़ासकर आलू की सब्ज़ी के साथ। तो इसमें हम स्वाद अनुसार नमक भी डालेंगे और इसमें इसको भी मिला लेंगे अच्छी तरह से। और इसमें हम थोड़ा सा, मैं थोड़ा सा बोलना चाहिए, अब पानी मिला रही हूँ। पानी कितना रहेगा, जितना आप चावल लिए हैं उसका दुगना पानी रहेगा। मैं चूँकि दो कटोरी चावल ली थी, इसे इसमें चार कटोरी, उसी कटोरी से चार कटोरी पानी को नाप रही हूँ। और इसके बाद हम इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। ये जब देखने में इतना सुंदर है तो सोचिए स्वाद में कितना अच्छा होगा। और अब हम क्या करेंगे, ढक्कन लगाकर इसका एक सीटी लगा देंगे। और इधर सब्ज़ी बन चुकी है, बहुत ही सुंदर, बहुत ही सुंदर दिख रहा है। मैं आपको क्या बताऊँ, बहुत ही टेस्टी भी है। और इधर अब हम ये सब्ज़ी बन चुका है, हमारा मटर पुलाव भी हो चुका है। अब हम तैयारी करेंगे उड़द पूड़ी पूड़ी का। और ये देखिए मैं इसमें अब धनिया पत्ती से इसको सुंदर डाल रही हूँ, सुंदर दिखने के लिए। और अब हम उड़द पूड़ी का तैयारी कर रहे हैं। फिर से हम कढ़ाई को गरम कर ले रहे हैं और उसमें डाल रहे हैं जीरा का छौंका। और जब ये जीरा जो अच्छी तरह से तड़क जाए तो उसमें जो हम उड़द दाल को पीसे थे, थोड़ा सा लहसुन और हरी मिर्च भी डालेंगे। ये देखिए, इस, ये टेस्ट के लिए है, आप अपने तीखापन के हिसाब से डाल सकते हैं। और थोड़ा सा हींग डालेंगे। हींग से इसका टेस्ट जो है उड़द पूड़ी का बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही टेस्ट बढ़ जाता है। और इसमें हम कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। इसका हरा धनिया डालने से इसका टेस्ट भी बढ़ जाता है और बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत सुंदर दिखता है। और थोड़ा सा हल्दी पाउडर और जो हम उड़द दाल पीसे थे उस उड़द दाल को अब हम इसमें मिला देंगे और इसको हम अच्छी तरह से भूनेंगे। स्टार्टिंग में तो ये पूरा कढ़ाई में चिपक जाता है, ये देखिए।
चिपक, और उसके बाद धीरे धीरे जब ये पक जाता है तो कढ़ाई में चिपक भी जाता है तो हमको लगातार जो है चम्मच से चलाते रहना है। एक बार इस प्रकार का पूड़ी बना के देखिएगा, बहुत ही बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और बहुत ही जल्दी बनता है। और स्वाद अनुसार इसमें नमक मिला दी हूँ। एक चीज़ याद रखिएगा, इसका जो स्टफिंग है, यानी ये बना रही है, जो बना रहे हैं हम, ये थोड़ा भुनने में टाइम लगता है। इसको आप मीडियम आंच में लगातार चलाते रहेंगे और लगातार चलाने से ये जल्दी जल्दी भुना जाता है। इन्हें भी आपको दिख रहा होगा थोड़ा सा गीलापन, जैसे जैसे भुनाएगा वैसे ये पानी को सोख लेगा और ये जो है कड़ा हो जाएगा। तो इस, इसको हम आसानी से आटे में भरकर हम इसकी पूड़ी बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है। और एक चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, ये देखिए इस प्रकार से ये कड़ा हो गया है, एक जगह इकट्ठा हो रहा है, मतलब ये अच्छी तरह से भुना गया है और कढ़ाई में चिपक जाता है। तो देखिए इसलिए हम उसको क्या करेंगे, अलग से बर्तन में निकाल लेंगे। और इसका जो आटा हम गूँथेंगे बहुत ही नरम गूँथेंगे, नहीं ये देखिए गूँथ गूँथ के मैं आटे को अलग रख दी हूँ। और ये देखिए स्टफिंग बनकर ये तैयार हो गया है। चूँकि ये बहुत गर्म है तो इसको मैं ठंडा कर रही हूँ। और ये चम्मच को भी मैं इसमें से हटा रही हूँ, पूरा इसमें लग चुका था। और इसको ठंडा करेंगे, जब ये पूरी तरह ठंडा हो जाएगा तो हम जैसे हम आलू पूड़ी बनाते हैं और सत्तू पूड़ी बनाते हैं, ठीक उसी प्रकार से ये आपका उड़द पूड़ी बनेगा। बहुत ही अच्छा लगता है। ये देखिए आटे को मैं पहले से गूँथ के रखी थी, इसका आटा जो है बहुत ही नरम रहेगा, एक चीज़ याद रखिएगा। और हम इस स्टफिंग को इस प्रकार से भरेंगे, जैसा कि हम आलू पूड़ी का आलू का भरते हैं और सत्तू का, ठीक उसी प्रकार से हम क्या करेंगे इसका भी भरेंगे। और उसके बाद हल्के हल्के हाथों से हम इसको बेलेंगे और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, यकीन मानिए, एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और ये देखिए इस टाइप से मैं इसको आपको बता रही हूँ। और बेलन से हम धीरे धीरे हल्के हल्के हाथों से बेलेंगे और बहुत जल्दी बेला जाता है। और सबसे बड़ी बात, आटा नरम होने की वजह से ये फटता नहीं है। एक बार आप बना के देखिएगा और अपना अनुभव मुझसे ज़रूर शेयर करिएगा और बताइएगा। इस प्रकार से देखिए मैं बता रही हूँ कितना मोटा बेलना है।
और अपना अनुभव जो है मुझसे ज़रूर शेयर करिएगा। आप लोगों से निवेदन है, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा। और ये देखिए, इस मैं दूसरा पूड़ी भी भर के बता रही हूँ। और इसको जो आलू की सब्ज़ी बनाई हूँ, उसके साथ ज़रूर खा, खाइएगा और परिवार को भी खिलाइएगा। ये देखिए, दूसरा वाला भी बना बना के बता रही हूँ। बहुत ही मतलब मैं क्या बताऊँ, आज का जो डिनर है, सबको बहुत ही अच्छा लग रहा है कि आज हमारे घर में उड़द की पूड़ी बन रही है। सब भारी खुश हैं और इंतज़ार कर रहे हैं कि कब बने और हम खाएँ। ये देखिए, ये दोनों पूड़ी बन के तैयार हुआ है। बेल के मैं रखी हूँ। अब मैं तेल गरम करी थी, उसमें मैं आपको छान के बताऊँगी। प्राय लोग बोलते हैं कि हमारी पूड़ी जो है फट जाती है तो यही कारण है कि उनका जो आटा है वो नरम गुथा नहीं होता है। तो आप जितना आटा को नरम गूँथेंगे उतनी अच्छी पूड़ी बनेगी। ये देखिए, इसको अलट पलट के सेक लीजिए, यानी तल लीजिए और लाल होने के बाद इसको निकालिए। देखिए, कहीं से फटा नहीं है, कितना सुंदर जो है ये फूल चुका है और और कुरकुरा और बहुत ही करारी पूड़ी दिख रही है, जैसा कि आप देख रहे हैं। और इसको हम अब निकाल लेंगे। इसी प्रकार से हम पूरी पूड़ी को बनाएँगे। तो आपको मेरी ये dineer recipe कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा और आप भी बनाइए और पूरे परिवार को खिलाइए। और आप लोगों का मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और कुछ कमी होगी तो ज़रूर बताइएगा ताकि मैं इसमें सुधार कर सकूँ। मुझे बहुत खुशी होती है आप लोगों का जब कमेंट्स आता है तो। ये देखिए इधर पुलाव भी बन चुका है, बहुत ही सुंदर दिख रहा है पुलाव, खिला खिला। ये देखिए पुलाव, और गरम गरम इस पुलाव को खाया जाए तो यकीन मानिए बहुत ही अच्छा लगता है। बहुत ही खिला खिला दिख रहा है, बहुत ही सुंदर। अब मैं सर्व कर रही हूँ। ये देखिए पूड़ी, आलू की सब्जी और ये रहा पुलाव। तो आप लोगों को, आप लोग इसको एंजॉय करिए और बताइए कैसी रही मेरी ये recipe और बनाने का तरीका। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.